गंगानगर के घड़साना में प्रवासी मजदूरों का घर आने का सिलसिला लगातार जारी है। ऐसे में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए घरों में ही क्वारंटीन करने के लिए प्रशासन ने पंचायत स्तर पर कोर कमेटी का गठन किया है। राज्य सरकार से मिले आदेशों के तहत ये निर्णय लिया गया। इस संबंध में बैठक का भी आयोजन किया गया। इसमें बताया गया कि कोरोना से लड़ने के लिए बाहर से आने वाले यात्रियों को ग्रीन जोन और ऑरेंज जोन से आने पर चिकित्सा अधिकारी से परामर्श लेने के बाद ही होम आइसोलेट और रेड जोन से आने वाले संस्थागत क्वारंटीन करने के निर्देश दिए हैं।
कोरोना जैसी महामारी ने जहाँ पूरे समूचे देश में पांव पसार रखे हैं, वहीं इलाके में प्रवासी मजदूरों के आने का सिलसिला लगातार जारी है। वहीं ग्राम पंचायत द्वारा कोर कमेटी का गठन किया गया है कि जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं उनका रजिस्टर पर नाम अंकित किया जावे और प्रशासन को तुरंत उसकी सूचना दी जावे। हमारे साथ मौजूद है ग्राम पंचायत तीन स्टार के सरपंच संदीप सिंह ढिल्लो। सर, जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं उनके लिए आपके द्वारा क्या पुख्ता इंतजाम और व्यवस्थाएं की गई है?
देखिए, मजदूरों का आने का और जाने का दोनों सिलसिले जारी हैं। हमारे बहुत से लोग ऐसे हैं घड़साना ग्राम पंचायत के जो बाहर काम करते हैं और यहाँ वाले जो यूपी बिहार के लोग, एमपी के लोग हैं, उनके जाने की व्यवस्था बाहर बड़ी शानदार व्यवस्था की जा रही है। उनकी स्क्रीनिंग कर जब तक वो यहाँ थे उनके अच्छे खाने पीने की व्यवस्था बहुत शानदार की गई थी और अब उनको भेजने की व्यवस्था भी बसों के द्वारा बहुत शानदार तरीके से की जाएगी।
बिल्कुल, तमाम जो व्यवस्था है कहीं ना कहीं ग्राम पंचायत और प्रशासन के द्वारा की जा रही है ताकि किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। इसके लिए तमाम जरूरतमंद लोगों के लिए भोजन का भी प्रबंध किया जा रहा है ताकि कोरोना जैसी महामारी से बचा जा सके। वहीं A1TV तमाम लोगों से अपील करता है कि तमाम लोग घर पे रहें ताकि इस वैश्विक महामारी से बचा जा सके। मैं मेरे कैमरामैन राकेश के साथ विकास पारिक, A1TV, घड़साना।